आपने ये तो सुना या देखा होगा कि किसी तक ने की खराबी के कारण किसी रेलवे स्टेशन को बंद करना पड़ा हो या फिर किसी दंगे परदसन के दोरान भी ऐसी स्तीती पैदा होती है लेकिन कि आपने कभी सुना है कि किसी एक लटकी की वज़ा से पुरा railway station बंदो जाए सुनने में बड़ा ही अजीव लगता है लेकिन इसा सच में हुआ है चलिए आपको पुरा मामला बताते हैं दरसल जी से railway station के हम बात कर रहे हैं वो पच्छिम बंगल के पुरूलिय जिले में है और इसका नाम है बेगुन कोडर railway station साल उनिससाट में railway station खुला और इसे खुलवाने में संथाल किरानी सीरी मती लाचन कुमारी कावा हम एक दान रहा station खुलने के कुछ सालों तक तो सब कुछ ठीक रहा लेकिन बाद में हैं कुछ अजीव करिब घटना एक घटने लगी साल उनिससाट की बाते जब एक railway करमचारी ने इस्टेशन पर एक महिला का भूत देखने कर दावा किया था इसके बाद ही अफ़ाद तेजी से फैनने लगी इस महिला की महत इसी इस्टेशन पर एक ट्रेन डुर घटने में हुई थी रेलवे की तरफ इस बात को लोग को बताये क्या लेकिन किसी ने इस पर विश्वास नहीं किया वहीं उस वक्स सब चोग गए जब बेगुन कुडर के स्टेशन मास्टर और उनका परवार रेलवे क्वाटर में मरे हुए मिले यहां रहने वाले लोग का दावा था कि इन महतों में उसी लड़की का हाथ था उनका कहना था कि महिला का भूत सूरे डरनने के बाद जब भी कोई तेरेन यहांसे गुजरती थी तो उसके साथ साथ डरने लगती थी और कभी-कभी आगे भी निकल जाती थी साथ ही कई लोग का कहना था कि भूत को पटरियों पर नाजठे उए भी देखा गया था इसके बाद ये railway की record में दर्ज हो गया और यहाँ station पर लोगों और करमचारियों का आना बंद हो गया यहाँ टेरेनों को रुकना बंद कर दिया गया सब डरने लगे कहते हैं कि इस station पर भूत की बाद पुरूलिये जिल्ले से लेकर कुलकाता और यहाँ तक की रेल बे मत्राले तक पहुँच चुकी थी यह भी कहा जाता है कि उस वक्त जब भी कोई ट्रेन इस station से गुजरती थी तो लोको पाइले ट्रेसन आने से पहले ही ट्रेन की गती बढ़ा देते थे जाकि जल से जल दो station को पार कर सके यहाला कि 20 साल बाद साल 2009 में गावालों के कहने पर तत कालिंग डेल मंत ममता बेनर जीन एक बार फिर से इस station को खुलवाया तब से भूत होने का दावा नहीं किया जाता लेकिन अब भी लोग यहाँ सूरे ड़लने के बाद नहीं दूखते